हेलो गाइस, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल TASSY point. तो जो इकतीस सौ प्रश्नों की सीरीज़ थी उसका आज आठवां दिन है। तो इस day eight में हम लोग general horticulture और फ्रूट्स क्रॉप्स को स्टडी करेंगे। तो बिना टाइम वेस्ट किए हुए स्टार्ट करते हैं। तो इसका जो पहला पॉइंट है वो है केले का प्रवर्धन करते हैं। ये General Agriculture के दस क्वेश्चन हमने रखे हैं पहले। तो केले का जो प्रवर्धन करते हैं वो सकर्स के द्वारा करते हैं, जो आप जानते होंगे शॉर्ट सकर्स या तलवार सकर के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आम में ब्लैक टिप रोग जो है किसकी वजह से लगता है? तो बोरान की कमी से लगता है। और जो ब्लैक टिप होता है अक्सर उन क्षेत्रों में ज़्यादा लगता है जहाँ पर आम के बगीचों के पास में जो ईंट वाले जो भट्टे होते हैं उनसे जो गैस निकलती है सोटू, उससे भी ये इफेक्टेड होता है। नेक्स्ट है, अंगूर की एन आर सी स्थित है। तो अंगूर की जो एन आर सी है वो पुणे महाराष्ट्र में स्थित है। अगला प्रश्न है नेशनल horticulture बोर्ड। तो national horticulture board Gurgaon Haryana में स्टेब्लिश है। अगला प्रश्न है इसका पांचवा जो है डे न्यूट्रल फ्रूट प्लांट्स के एग्जाम्पल। तो डे न्यूट्रल जो फ्रूट प्लांट्स हैं वो पपाया है, गुआवा है और बनाना, ये तीनों ही डे न्यूट्रल प्लांट की श्रेणी में आते हैं। अगला प्रश्न है, आम का फल प्रकार है। तो आम किस टाइप का फल है? तो आम जो है ड्रूप टाइप का फल है। यहाँ पर और भी दिए गए हैं, एम्फीसार्का में बेल आता है जो वुड एप्पल के नाम से आप जानते होंगे। नेक्स्ट है बेलास्टा। तो बेलास्टा में पोमग्रेनेट आता है, पोमग्रेनेट अनार आता है। नेक्स्ट है एस्पिरिडियम, इसमें साइट्रस फ्रूट आते हैं और साइकोनस में फिग आता है। जो भी फाइकस जीनस के प्लांट्स होते हैं जैसे अंजीर हो गया और भी बरगद वगैरह, तो वो साइकोनस में आते हैं। इसकी एक ट्रिक है साइकोनस फाइकस, तो जो फाइकस में है वो साइकोनस में आते हैं। अगला है यहाँ से, तो ये तो थे general horticulture क्वेश्चन। अब यहाँ से हम क्रॉप वाइज पढ़ेंगे। तो पहला है आम की खेती। तो आम की खेती को ध्यान से देख लेते हैं। इसका वानस्पतिक नाम है Mangifera indica, Mangifera indica. Family है एनाकार्डियसी। आम की आम से जो क्वेश्चन उठते हैं वो हमेशा इसकी वैरायटी से और फैमिली भी पूछी जाती है, तो आप ध्यान रखें इसकी जो फैमिली है वो है एनाकार्डियसी। अगला है उत्पत्ति स्थान। तो इंडो बर्मा जो रीजन है वो इसका ओरिजिनल प्लेस माना जाता है। अगला प्रश्न है, आम गर्म जलवायु वाला पौधा है। तो ये ट्रॉपिकल सब ट्रॉपिकल रीजन में अच्छे से होता है। अगला प्रश्न है, आम में खाने वाला भाग होता है। तो आम में जो मीजोकार्प होता है, मध्य फलभित्ति, वो खाने योग्य होती है, वो एडिबल पार्ट है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आम में परागण किसके द्वारा होता है? तो आम में परागण जो है हाउस फ्लाई जो घरेलू मक्खी होती है उसके द्वारा संभव होता है।
अगला प्रश्न है, आम के उत्पादन में भारत की रैंक है। तो विश्व में मैंगो के प्रोडक्शन में इंडिया की जो है फर्स्ट रैंक है, भारत की प्रथम रैंक है। इसके साथ अगला प्रश्न है, आम सबसे धनी स्रोत है। तो विटामिन ए का सबसे धनी स्रोत है पका हुआ आम। अगला प्रश्न है, आम के लिए दोमट भूमि सर्वोत्तम होती है जिसके नीचे कोई कठोर परत ना हो, जिससे कि वो उसकी जो रूट्स हैं वो अच्छे से डेवलप कर पाएँ। अगला प्रश्न है, अच्छा उत्पादन हेतु पी एच मान, जो सॉइल पी एच है वो फाइव पॉइंट फाइव से सेवन पॉइंट फाइव होना चाहिए, यही फेवरेबल है उसके ग्रोथ के लिए। इसी के साथ अगला प्रश्न है, आम का प्रमुख हानिकारक कीट है। तो मैंगो हापर है, मिली बग, ये सभी इसके जो है कीट हैं, बड़ा नुकसान पहुंचाते हैं फसलों को। यहीं से मैंगो हापर से एक और क्वेश्चन रिलेटेड है, मैंगो हापर का वैज्ञानिक नाम है। तो इसका जो वैज्ञानिक नाम है वो है एमरीटोडस एटकिंसोनी, ये ध्यान रखने वाली बात है। नेक्स्ट है आम की उन्नत किस्में। तो उन्नत किस्मों के बारे में बात कर लेते हैं हम। तो जल्दी पकने वाली जो अर्ली वैरायटीज़ हैं वो बम्बई पीला है, बम्बई हरा, गोपाल भोग, जाफरानी, गुलाब खास और अल्फांसो, ये सभी कैसी प्रजातियां थीं? जल्दी पकने वाली। अगला प्रश्न है, जल्दी पकने वाली जो है वो मई के अंत से मध्य जून तक फल दे देती हैं। नेक्स्ट है मध्यम समय में पकने वाली। तो मध्यम समय में पकने वाली जो वैरायटी है वो है दशहरी, लंगड़ा, कृष्णभोग, अरुणिमा, आम्रपाली, मल्लिका और बस्ती पाँच। ये सभी जो है मीडियम ड्यूरेशन वाली हैं। उनका एक और प्रश्न इसमें दिया गया, जो बस्ती फाइव है ये एक हाइब्रिड किस्म है। अगला प्रश्न है, जो मध्यम समय में पकने वाली थी उनका जो टाइम ड्यूरेशन है वो जून के अंत से मध्य जुलाई तक पक जाती हैं। अगला प्रश्न है, देर से पकने वाली, हम बात कर चुके हैं पहले और मध्य में पकने वाली, तो ये है लेट मैच्योरिटी जो है वो चौसा, नीलम, फजरी, तैमूरिया, फजरी जाफरानी, ये सभी वैरायटी कैसी हैं? देर से पकने वाली हैं। जो वैरायटीज़ देर से पकने वाली हैं उनका जो टाइम ड्यूरेशन है वो है मध्य जुलाई से अगस्त तक। तो ये मध्य जुलाई से अगस्त तक इनका टाइम था। नेक्स्ट जो वैरायटीज़ हैं वो है चूसने वाली किस्में, तो वो हैं रसपूनिया, मिठवा गाजीपुर, मिठवा बंदरगाह, हर दिल अजीज़, ये सभी इस कंडीशन के अंदर आती हैं। तो मेरी एक सजेशन है उन उन स्टूडेंट्स से जिन्होंने हमारे प्रैक्टिस प्रैक्टिस सेट नहीं देखे हैं, तो हम लोग ऑलरेडी इकतीस प्रैक्टिस सेट डाल चुके हैं, तो आप जाके देखिए, उन प्रैक्टिस सेट का लाभ उठाइए। और जो भी स्टूडेंट्स हमसे नए जुड़े हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको इस सीरीज़ के डे बाई डे लेक्चर मिलते रहें। तो आगे बढ़ते हैं कि मेजर डिजीज़ ऑफ मैंगो। तो मेजर डिजीज़ जो मैंगो का है वो है पाउडरी मिल्ड्यू। और mango malformation is due to, mango malformation ये ये जो है आम में बड़ा नुकसानदायक रहता है, ये लो टेम्परेचर की वजह से होता है और इसमें कुछ फंगल भी एक्टिविटी रहती हैं। आगे बढ़ते हैं, आम में प्रवर्धन किया जाता है। तो आम में जो प्रोपोगेशन है वो इस टाइम आधुनिक समय में जनरली विनियर ग्राफ्टिंग के द्वारा किया जाता है।
अगला प्रश्न है, इसमें दूरी रखते हैं वो दस से बारह मीटर की दूरी होती है, लेकिन आम्रपाली में जो दूरी है पौधों से पौधों की वो है पौधों से पौधों और पंक्तियों से पंक्तियों की वो ढाई मीटर की होती है, क्योंकि ये काफ़ी बौना पौधा रहता है, इस वजह से इसमें दूरी कम कर देते हैं। अगला प्रश्न जो है पॉइंट है, आम्रपाली में सोलह सौ पौधे प्रति हेक्टेयर लग जाते हैं। कितने पौधे? सोलह सौ। आम्रपाली से जनरली क्वेश्चन आते ही भी हैं, तो आप ध्यान रखिएगा इन चीज़ों का कि इसकी जो दूरी है वो ढाई मीटर है और जो पौधे एक प्रति हेक्टेयर में लग जाते हैं वो कितने लग जाते हैं? सोलह सौ पौधे लग जाते हैं। अगला प्रश्न जो है वो आम के निर्यात हेतु एक्सपोर्ट के लिए सबसे उत्तम प्रजाति है, तो वो है अल्फांसो। लेकिन यहाँ पर अल्फांसो में एक दिक्कत होती है। क्या दिक्कत होती है कि अल्फांसो जो है स्पंजी टिश्यू डिजीज़ के प्रति ससेप्टेबल होती है, संवेदनशील होती है, तो इससे इसके निर्यात पर बड़ा प्रभाव पड़ता है। लेकिन आज भी जो है निर्यात हेतु सबसे उत्तम प्रजाति अल्फांसो ही है। आगे बढ़ते हैं इन्हीं प्रश्नों के साथ। Powdery mildew resistant new variety of mango, तो पाउडरी मिल्ड्यू जो रेसिस्टेंट वैरायटी है तो कौन सी है? लाल सिंदूरी वैरायटी है। लाल सिंदूरी रेसिस्टेंट वैरायटी है। किससे रेसिस्टेंस है? पाउडरी मिल्ड्यू से। आगे बढ़ते हैं, रेसिस्टेंट टू एंथ्रेक्नोज डिजीज, तो कौन सी वैरायटी? एडवर्ड वैरायटी जो है वो एंथ्रेक्नोज डिजीज से रेजिस्टेंट है। आगे बढ़ते हैं, आम की हाइब्रिड किस्में। अब बात करेंगे हाइब्रिड किस्मों की, क्योंकि आम की काफ़ी हाइब्रिड किस्में हैं और इनसे क्वेश्चंस भी आते हैं, तो देख लेते हैं कौन कौन सी है। तो अर्का अनमोल, अर्का पुनीत, अर्का अरुणा, रत्ना, आम्रपाली, सिंधु, मल्लिका, साई सुगंधा, ये सभी कैसी वैरायटी हैं? हाइब्रिड किस्में हैं। तो देख लेते हैं एक तरफ से जो अर्का अनमोल है वो किसका क्रॉस है? अल्फांसो का और जनार्दन का, जनार्दन पसंद का। ये देखो इसमें पीछे शॉर्ट में लिखा भी है, जो पहला वाला ये देख रहे हैं अल्फांसो का ए और जनार्दन का जे, ठीक है, तो ये इनका क्रॉस है। नेक्स्ट है अर्का पुनीत, अल्फांसो और बंगाली का, जैसे ये ए से अल्फांसो हो गया, बी से बंगाली, और ये पीछे वाला ए क्या डिनोट कर रहा है? अर्का जो भी है आप समझ रहे होंगे, बंगाली बी ए से। नेक्स्ट है अर्का अरुणा, तो अर्का अरुणा किसका क्रॉस है? बंगनपल्ली का और अल्फांसो का। रत्ना नीलम का और अल्फांसो का, इनसे क्या हो गया? नीलम, ए से अल्फांसो, are से रत्ना, ठीक है। ऐसे ये शॉर्ट फॉर्म जो है याद रखने में आसानी रहती है। आम्रपाली, दशहरी और नीलम का क्रॉस है। ये देखिए डी एन ए लिख दिया गया यहाँ पे, और ये ड्वार्फ वैरायटी है। आगे बढ़ते हैं प्रश्नों के साथ, और भी दी गई हैं। सिंधु जो है वो रत्ना और अल्फांसो का क्रॉस है, ये फर्स्ट सीडलेस वैरायटी है। नेक्स्ट है मल्लिका, मल्लिका जो है नीलम और दशहरी का क्रॉस है, एन डी एम।
फिर है साई सुगंधा जो तोतापरी और केसर का क्रॉस है। तो ये सभी थी हमारी हाइब्रिड किस्में। एक बार इनको हम फिर देख लेते हैं। तो थी ये अर्का अनमोल, अल्फांसो जनार्दन, अर्का पुनीत, अल्फांसो बंगनपल्ली, अर्का अरुणा बंगनपल्ली और अल्फांसो रत्ना जो है नीलम अल्फांसो का। और ये देखिए आम्रपाली जो है दशहरी और नीलम का। तो ये तो सही हाइब्रिड किस्में। अब इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। आम में पौधे लगाने का समय, जो उचित समय वो है आम के पौधे लगाने का समय जून से जुलाई से अगस्त, सॉरी जुलाई से अगस्त। नेक्स्ट है नॉर्थ इंडियन वैरायटीज़। अब यहाँ पर कुछ फैक्ट दिए गए हैं। तो नॉर्थ इंडियन वैरायटीज़ जो हैं वो अल्टरनेट बियरर हैं, उनमें मतलब एकांतर फलन होता है, पर ईयर ये एवरी ईयर नहीं दे पाती हैं प्रोडक्शन। और जो साउथ इंडियन वैरायटीज़ हैं वो रेगुलर बियरिंग करती हैं। इसी के साथ इनके एग्जाम्पल भी देख लेते हैं। अल्टरनेट बियरर जो है दशहरी और लंगड़ा इसमें जो है वो अल्टरनेट बियरर हैं, और रेगुलर बियरिंग वैरायटीज़ जो हैं वो नीलम और तोतापरी है। अब बात करेंगे ऑफ सीजन बियरिंग वैरायटीज़ की, जो बेमौसमी प्रजातियां हैं, ये पूछी भी जाती हैं। सीडलेस क्या था? सिंधु, और बेमौसमी में निरंजन और मधुलिका। निरंजन बहुत ही बार मतलब ये एग्जाम के लिए प्रचलित किस्म है, तो क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं, खाद की मात्रा, कंपोस्ट जो है प्रति गड्ढा पैंतालीस किलोग्राम। जब आप शुरू में बो रहे हैं तो इतना जो है मैन्योर देना चाहिए। अगला है उर्वरकों की मात्रा, तो यहाँ पर देखिए रेशियो में दिया गया है दो सौ पच्चीस ग्राम नाइट्रोजन, एक सौ पैंतालीस ग्राम फास्फोरस और दो सौ पच्चीस ग्राम पोटास। ये सभी एन पी के का रेशियो हमने यहाँ पर दे दिया था। आगे बढ़ते हैं, प्रति हेक्टेयर एक सौ पचास से दो सौ कुंटल उत्पादन होता है आम के प्रति हेक्टेयर क्षेत्र से। अगला प्रश्न है, आम में ब्लैक टिप होता है, तो ब्लैक टिप जो होता है बोरान की कमी से आपको बता भी चुके थे, काला सिरा रोग इसे बोलते हैं हिंदी में। अगला प्रश्न है, आम में लीफ स्कॉर्चिंग जो है पोटेशियम एलिमेंट्स की कमी से होती है, और जो ये इंटरनिक्रोसिस है, इंटरनल निक्रोसिस, ये बोरान की डिफिशियंसी से होता है, आंतरिक क्षय ऊतक बोलते हैं इसको। अगला जो प्रश्न है वो है, आम में सफ़ेद मूंगा या मिली बग बहुत ही नुकसान पहुंचाता है। वाकई में मिली बग जो है बड़ा हानिकारक कीट है इसके लिए। तो इन्हीं प्रश्नों के साथ जो है कि ये आम की फसल समाप्त होती हुई। अब यहाँ से हम बनाना के बारे में पढ़ेंगे। तो साइंटिफिक नेम है मूसा पैराडिसिया का, फैमिली है म्यूजेसी, निकनेम इसका कल्पतरु है, कल्पतरु इसको बोलते हैं। और जो ये बनाना जो है गर्म तथा नम जलवायु का पौधा है। इसमें किस्में जो हैं दो प्रकार की होती हैं किस्में वैरायटीज़, एक तो होती है जो फल के रूप में खाई जाए और एक साग भाजी के उद्देश्य से। तो जो फल के रूप में खाई जाने वाली किस्में होती हैं उनमें देखते हैं कौन कौन सी हैं। तो ये है चंपा, अमृत सागर, कजली, रोबस्टा, हरी छाल, मालभोग और मोहनभोग।
और जो सब्जी के लिए उगाई जाने वाली किस्में हैं वो हैं मंथन, अजारा, नेंद्रन, काबुली, कोलंबो, हरी छाल, रामकेला और चंपा। ये सभी जो है सब्जी के लिए उगाई जाने वाली किस्में हैं। अब बात करेंगे इसके लिए सॉइल रिक्वायरमेंट की। तो सॉइल जो है अच्छी फसल हेतु गहरी उपजाऊ, जिसमें पानी अधिक धारण करने की क्षमता हो, दोमट भूमि ऐसी इसके लिए उचित होती है। अब बात करेंगे कंपोस्ट खाद की मात्रा की, तो अठारह किलोग्राम प्रति पौधा देनी चाहिए। और फर्टिलाइज़र का रिक्वायरमेंट देख लेते हैं, दो सौ पचास ग्राम नाइट्रोजन, सौ ग्राम फास्फोरस और दो सौ ग्राम पोटाश के लिए उचित होता है। अगला प्रश्न है, केला सकर्स के द्वारा प्रवर्धित किया जाता है। किसके द्वारा? सकर्स के द्वारा। वो भी सकर्स में किस टाइप का? शॉर्ट सकर, इसे हिंदी में तलवार सकर बोलते हैं। सकर दो प्रकार के होते हैं, जो लिखा भी था यहाँ पर हमने, शॉर्ट सकर और वाटर सकर। ये वाला बहुत ही फेमस है। नेक्स्ट है diploid banana variety is lady finger. तो बनाना की जो डिप्लॉयड वैरायटी है वो कौन सी है? लेडी फिंगर नाम की वैरायटी जो है इसकी डिप्लॉयड वैरायटी है। अगला प्रश्न है, केले का प्रमुख रोग है। तो केले का प्रमुख रोग पनामा विल्ट और बंची टॉप, बहुत ही फेमस डिजीज है ये केले के लिए। अब पनामा विल्ट जो है वो फ्यूजेरियम ऑक्सीस्पोरम की वजह से लगता है और बंची टॉप ये एक वायरल डिजीज़ है। आप जानते हो जो वायरल डिजीज़ होते हैं बड़ा परेशानी उत्पन्न करते हैं। और जो ये वायरल डिजीज़ था ये ट्रांसमिटेड बाई बनाना एफिड्स के द्वारा, जो माहू होता है केले में, जो माहू होता है उसके द्वारा ये ट्रांसमिट किया जाता है, ये उसमें वेक्टर का काम करता है। अगला प्रश्न है प्रमुख कीट केले के, तो एफिड है और राइजोम वीविल। अगला प्रश्न है, प्रति हेक्टेयर लगभग दो सौ पचास कुंटल उत्पादन हो जाता है प्रति हेक्टेयर केले का। अब अगला प्रश्न है, चंपा और बरसाई ड्वार्फ की उपज अधिक भी हो सकती है सामान्य किस्मों से। तो इन क्वेश्चंस के साथ जो है ये बनाना की जो हमारी क्रॉप थी ये ख़त्म हो गई। अब हम इसके आगे बढ़ेंगे सेब की खेती। तो इसका वैज्ञानिक नाम है पाइरस मेलस, फैमिली है रोजेसी और ये सब टेम्परेट क्लाइमेट का वाला पौधा है। पढ़ते हैं इसको। सेब का उपयोग इसके प्रोडक्ट्स क्या हैं, चटनी, मुरब्बा, जेली, साइडर आदि बनाने में किया जाता है। आप जानते भी हैं सेब एक बहुत ही न्यूट्रिशनल फ्रूट है। अगला प्रश्न है अगेती जातियाँ। तो सेब की जो अगेती जातियाँ उनके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। अर्ली सैनबरी, फैनी और समर गोल्डन टिफिन, ये सभी इसकी अगेती जातियाँ हैं। मध्यम जातियों में बैनोनी और विंटर बनाना। विंटर बनाना बहुत ही प्रचलित क्वेश्चन है, आप इसको ध्यान रखिएगा कि विंटर बनाना जो है वो किसकी है, सेब की है, और सेब में भी मध्यम जातियों की किस्म है। अगला प्रश्न है पछेती जातियाँ। तो पछेती जातियों में किंग ऑफ पिपिन, डेलिसस और राइमर, ठीक है। और इसके लिए जो सॉइल का रिक्वायरमेंट्स है वो मृत्तिका दोमट, जो क्ले लोमी सॉइल है वो इसके लिए फेवरेबल होती है।
अब बात करेंगे प्रमुख डिजीज़ की, तो वो ये देखिए एप्पल का जो स्कैब डिजीज़ होता है बड़ा ही हानिकारक होता है। और इसके जो प्रमुख कीट हैं वो कौन कौन से हैं, एक तो रूट बोरर हो गया, इसको जड़ छेदक बोलते हैं, स्टेम बोरर तना छेदक, और वूली एफिड ये माहू होता है। तो इसके ये प्रमुख कीट हैं। अगला प्रश्न है, सेब के प्रति पेड़ से लगभग अस्सी से सौ किलोग्राम जो है फल प्राप्त हो जाते हैं। दो सौ से तीन सौ किलोग्राम तक पहाड़ों पर उत्पादन मिल जाता है। आप देख रहे होंगे कि पहाड़ों का जो प्रोडक्शन है वो मैदानी क्षेत्रों से ज़्यादा है। क्यों ज़्यादा है? क्योंकि जो सेब है वो टेम्परेट रीजन का है, सब टेम्परेट रीजन का है, और मैदानों में पहाड़ों की अपेक्षा गर्मी ज़्यादा रहती है, तो इस वजह से प्रोडक्शन भी थोड़ा कम रहता है। तो ये थे सेब के क्वेश्चन। अब आगे हम बढ़ेंगे लीची की खेती के बारे में पढ़ेंगे। लीची की खेती, तो लीची का जो साइंटिफिक नेम है लीची चाइनेंसिस, और इसकी फैमिली सेपेंडेसी, फैमिली बड़ी प्रचलित है इसकी। अब देखेंगे और भी क्वेश्चन दिए गए हैं। तो लीची जो है गर्मियों का फल है, विश्व में भारत का दूसरा स्थान है, उत्पत्ति स्थान चीन है। भारत में लीची के दो प्रमुख क्षेत्र हैं, एक तो हो गया उत्तरी शुष्क फल प्रदेश और पूर्वी आर्द्र फल प्रदेश। ये जो है इसमें नमी कम होगी इस प्रदेश में, इस क्षेत्र में, और इसमें दिख रहा होगा पूर्वी क्षेत्र है वो बाकी में नमी वहाँ ज़्यादा होती है। तो पढ़ते हैं अगले प्रश्न। अगली अगेती जातियाँ जो इसकी अर्ली वैरायटीज़ हैं, तो कौन कौन सी हैं? एक तो देहरादून, ये आप देहरादून वो राजधानी में समझ लेना, देहरादून एक यहाँ पर किस्म है। अर्ली सीडलेस, रोज सेंटेड और अर्ली लॉज रेड, ये सभी अगेती जातियाँ हैं। अब बात करेंगे मध्यम जातियों की, तो शाही, गुलाब, सहारनपुर प्याजी, सहारनपुर पिगलिक, देहरा रोज और चाइना। तो ये जो हैं इसकी मध्यम जातियाँ थीं। अब बात करेंगे लेट वैरायटीज़ की, जो पछेती जातियाँ हैं, तो कौन कौन सी हैं? कलकतिया, रामनगर, गोला इलायची। असल में जो गोला वैरायटी वो बेर की भी है, तो आप कंफ्यूजन में ना पड़ें, तो गोला इसकी भी है। तो गोला और इलायची ये दोनों जो है लीची की जातियाँ हैं। अन्य उत्तम प्रजातियाँ तो देसी भी है एक, बेदाना और लेट बेदाना, ये भी इसकी अच्छी प्रजातियाँ हैं। अब ये अगला प्रश्न है, लीची का खाने योग्य भाग है। तो लीची का खाने योग्य भाग है वो एरिल है, फ्लेसी एरिल होता है। प्रति पेड़ से एक से दो कुंटल फल प्राप्त हो जाते हैं। तो ये तो थी लीची की फसल। अब हम पढ़ेंगे बेर की, बेर के बारे में पढ़ेंगे। तो बेर जो है इसका साइंटिफिक नेम जो है वो है जिजिफस जुबा, फैमिली है रहमनेसी, इसकी फैमिली काफ़ी प्रचलित है। देखते हैं आगे। बेर को गरीबों का फल कहा जाता है, इसे गरीबों के फल की संज्ञा दी गई है। और जब इसकी फसल होती है तो फसल के दिनों में बहुत सस्ता मिल जाता है। अब देखते हैं न्यूट्रिशनल वैल्यू की, तो बेर में बारह दशमलव आठ परसेंट कार्बोहाइड्रेट, पॉइंट आठ percent protein, point zero three percent calcium और eighty five point nine percent तक जल होता है।
जन्म स्थान भारत है। कुछ विद्वानों के अनुसार इसका जन्म स्थान इराक भी माना जाता है, लेकिन जो मेजोरिटी वो भारत को सपोर्ट करती है। नेक्स्ट है, यह अधिक गर्मी तथा लू सहन कर लेता है। इससे प्रतीत होता है कि जो बेर है वो सभी सभी क्षेत्रों में आसानी से उग जाता है। बेर को ऊसर भूमि में भी सफलतापूर्वक उगाया जाता है, जबकि अन्य फलों में ऐसा नहीं होता है, लेकिन बेर जो है वो ऊसर भूमि में भी अच्छा उत्पादन देता है। अब बेर की दो किस्में होती हैं, एक तो पेबंदी होती है और एक गोल बेर होती है। गोल बेर आप नाम से ही समझ सकते हैं, ये साइज में गोल होता होगा। और जो पेबंदी बेर होता है उसके बारे में क्या है, ये ऊपर तो गोल होता है लेकिन नीचे का क्षेत्र जो है सकरा नुकीला होता है। बेर की उन्नतशील प्रजातियाँ, अभी हम पिछले में बताए थे लीची में भी गोला था, यहाँ पर भी गोला है। तो लीची गोला, बनारसी कड़ाका, इलायची उमरान, जोगिया बेर, नारिकेली सभी इसकी बेर की उन्नत प्रजातियाँ हैं। अब बात करेंगे प्रोपागेशन की, प्रवर्धन की। तो बेर में प्रवर्धन दो विधियों से होता है, एक तो बीज द्वारा और एक बडिंग द्वारा। बडिंग में भी शायद रिंग बडिंग होता है, तो ये देख लीजिएगा आप। नेक्स्ट है, देर में प्रत्येक वर्ष बेर में जो है प्रत्येक वर्ष सौ ग्राम नाइट्रोजन, पचास ग्राम फास्फोरस और पचास ग्राम पोटास देना चाहिए प्रति पेड़। बेर के पेड़ों से प्रतिवर्ष सौ से दो सौ किलोग्राम बेर तक प्राप्त हो जाते हैं। तो ये तो थी उसकी उपज। अब अगला भी एक प्रश्न है, बेर की जो दूधिया प्रजाति है वो फलमक्खी की प्रतिरोधी किस्म है, इसमें फलमक्खी का अटैक नहीं होता है। तो ये था हमारा बेर की फसल। अब आगे हम इसके पढ़ेंगे अमरूद की खेती। तो अमरूद की खेती यहाँ से स्टार्ट होती है। तो वैज्ञानिक नाम है सीडियम ग्वाजावा, फैमिली है मिर्टेसी। अमरूद में टमाटर से दस गुनी अधिक विटामिन सी पाई जाती है। अमरूद के फलों से बहुत अच्छी जेली तैयार होती है। ये एक जी एस का भी क्वेश्चन है कि सबसे अच्छी जेली जो है अमरूद के फल से ही प्राप्त होती है। अमरूद पेक्टिन का भी अच्छा स्रोत है। तो जिन स्टूडेंट्स ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो TASSY POINT सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको सभी प्रैक्टिस सेट और ये लेक्चर वीडियो टाइम से मिलते रहें। नेक्स्ट है, उत्पत्ति जो है वो उष्णकटिबंधीय अमेरिका मानी जाती है और इसकी जो प्रमुख किस्में हैं उनमें से इलाहाबादी सफ़ेदा और लखनऊ उनचास बहुत ही फेमस वैरायटी हैं। लेकिन हम और भी वैरायटी के बारे में देख लेते हैं। चित्तीदार है, अमरूद बेदाना है, बनारसी सुरखा है और लाल गुदा, ये सभी अच्छी प्रजातियां हैं। हाइब्रिड किस्मों की बात करें तो हाइब्रिड किस्मों में सफ़ेदा जाम और कोहीर सफ़ेदा ये इसकी हाइब्रिड वैरायटी है। इसका जो प्रोपोगेशन है वो स्टूलिंग के द्वारा करते हैं। तो stooling is the most common and cheapest, ये सामान्य और सस्ता मेथड है गुआवा के प्रोपोगेशन के लिए। और guava can tolerate salinity but it's susceptible to soil acidity. जो गुआवा होता है वो अम्लीयता के प्रति बड़ा संवेदनशील होता है, मिट्टी की अम्लता के प्रति, लेकिन सैलिनिटी के प्रति जो है टॉलरेट होता है। इसका जो प्रमुख डिजीज है वो है गुआवा विल्ट, उखटा रोग। अमरूद का उखटा रोग जो है बड़ा ही हानिकारक होता है अमरूद के लिए। नेक्स्ट है ब्राउन्जिंग। तो इसमें जो ब्राउन्जिंग है वो जिंक की डिफिशियंसी से होती है और अमरूद के पौधे लगाने का जो मुख्य समय है वो जुलाई से अगस्त है। तो इन क्वेश्चंस के साथ अमरूद की फसल यहीं पे समाप्त होती है। अब हम लोग पढ़ेंगे नींबू की खेती।
तो नींबू खेती का इसमें देख लेते हैं। तो नींबू खेती में जो है, तो नींबू खेती में वैज्ञानिक नाम है इसका साइट्रस ओरेंटिफोलिया, फैमिली है रुटेसी। साइट्रस जो नींबू का है, तो नींबू में भी बड़ा डाइवर्सिटी है, अलग अलग इसी में प्रजातियां हैं। तो अभी हम यहाँ पर बात करेंगे, देखते हैं। नींबू जो है नम तथा गर्म जलवायु वाला पौधा है और इसकी जो प्रजातियां हैं उन्नतशील किस्में हैं, तो वो हैं यूरेका गोल, यूरेका लंबा, पंत लेमन, पंत लेमन एक और दो, बारहमासी लेमन, कागजी नींबू और पहाड़ी नींबू। ये तो थी उन्नतशील किस्में। अब बात करेंगे कागजी नींबू की प्रजातियां, तो कौन कौन सी हैं जो फेमस हैं? चक्रधर, साई सरवती, मीठा चिकना और प्रमालिनी, इसकी जो है उन्नत प्रजातियां हैं। अब बात करेंगे कागजी नींबू के प्रोपोगेशन की, तो वो सीड द्वारा किया जाता है कागजी नींबू का। और नींबू का जो प्रमुख रोग है वो है गमोसिस ट्रिस्टेजा और साइट्रस कैंकर, इसके जो है प्रमुख डिजीज़ हैं। अब बात करेंगे उत्पादन की, तो नींबू के एक पौधे से चार सौ से छः सौ फल, चार सौ से छः सौ फल प्राप्त हो जाते हैं। अगला प्रश्न है, एक हेक्टेयर से लगभग दो सौ से ढाई सौ कुंटल जो है फल मिल जाते हैं। नेक्स्ट है, नींबू में कंपोस्ट खाद दिसंबर से जनवरी के बीच देनी चाहिए। और नींबू के जो प्रमुख कीट हैं वो सफ़ेद मक्खी और नींबू की तितली, ये दोनों जो है इसके मेन कीट हैं। तो इन प्रश्नों के साथ नींबू की फसल समाप्त होती हुई अब हम पढ़ेंगे पपीता की खेती। तो पपीता की खेती में इसका जो वैज्ञानिक नाम है कैरिका पपाया, फैमिली है कैरिकेसी, और इसका जो पीला रंग होता है वो कैरिका जेंथन के कारण होता है, आप जानते होंगे, आगे शायद मिल सकता भी है। तो पपीता विटामिन ए, बी और सी का बहुत अच्छा स्रोत है। इसका उत्पत्ति स्थान अमेरिका है। इसके लिए हल्की उपजाऊ दोमट भूमि सर्वोत्तम होती है। अब हम बात करेंगे किस्मों के बारे में। तो उन्नत किस्मों में देखते हैं Surya, Pusa Nanna, Pusa Majesty, Pusa Delicious, Washington, Coorg honeydew, Coimbatore एक, कोयम्बटूर दो, पूसा ड्वार्फ और पंत पपीता एक। इसकी जो पूसा नन्ना है वो बहुत ही प्रचलित किस्म है। अब बात करेंगे अगले प्रश्न की, तो मुख्य रूप से बीज से तैयार किया जाता है। इसका जो प्रोपोगेशन है वो नहीं होता है शायद, तो बीज से ही तैयार किया जाता है, सीड से ही प्रोपोगेट होता है। अगला प्रश्न है, रोपाई है तो चार सौ ग्राम बीज दर पर्याप्त होती है और प्रति हेक्टेयर दो सौ पचास से तीन सौ पचास कुंटल जो है उपज मिल जाती है। और इसके जो प्रमुख रोग हैं वो हैं तना जड़ विगलन और लीफ कर्ल मोजैक। ये इसके जो है लीफ कर्ल और मोजैक ये प्रमुख डिजीज़ हैं इसके। अगला प्रश्न है येलो पिगमेंट इन पपाया। तो येलो पिगमेंट जो है वो पपाया में कैरिकाजेंथिन होता है। और मिल्क ऑब्टेन जो उसके कच्चे अनपके फलों से जो दूध प्राप्त किया जाता है, जो लैक्टिस टाइप में, वो पपेन बोलते हैं उसको।
सीडलिंग में प्रमुख रोग होता है, तो सीडलिंग में डैम्पिंग आप जानते हैं बहुत ही जो है हानिकारक डिजीज़ है। इसमें जो है पौधा सतह से ऊपर कट के गिर जाता है, गल के गिर जाता है, तो वही डैम्पिंग ऑफ है। फिर है अगला प्रश्न, नेमेटोड प्रतिरोधी प्रजाति है, तो नेमेटोड से रेजिस्टेंट वैरायटी वो है पूसा मैजेस्टी। अगला प्रश्न है ब्लड रेड कलर्ड किस वैरायटी का होता है? ताइवान जो वैरायटी, ताइवान वैरायटी है वो ब्लड रेड कलर होती है, खून जैसे लाल रंग की। और एक्सट्रीमली ड्वार्फ्स जो मतलब कुछ ज़्यादा ही बौनी प्रजाति होती है वो है पूसा नन्ना, तो इसकी जो है ये अच्छी प्रजाति होती है। तो इन प्रश्नों के साथ पपीता की खेती होगी समाप्त। अब हम लोग पढ़ेंगे आड़ू की खेती। आड़ू, तो आड़ू की खेती में इसका जो साइंटिफिक नेम है वो है प्रूनस पर्सिका, प्रूनस पर्सिका, और फैमिली है रोजेसी। ये ठंडी जलवायु वाला फल है। कैसी जलवायु? ठंडी जलवायु। अब देखते हैं इसकी उन्नत किस्में। तो उन्नत किस्मों में जो हिल एरियाज हैं, पर्वतीय क्षेत्र हैं, उनके लिए अलेक्जेंडर, तोतापरी, अल्बर्टा और पेरी ग्रीन, ये इसकी पर्वतीय क्षेत्रों के लिए उचित किस्में हैं। बात करेंगे मैदानी क्षेत्रों की किस्मों के लिए तो सरबती, फ्लोरिडासन, सहारनपुर नंबर छः, तो ये देखते हैं मैदानी क्षेत्रों के लिए है। और इसका आड़ू का जो प्रवर्धन है वो किसके द्वारा करते हैं? रिंग बडिंग द्वारा। इसका जो उर्वरक का रिक्वायरमेंट है वो है पच्चीस ग्राम नाइट्रोजन, बीस ग्राम फास्फोरस और पच्चीस ग्राम पोटास प्रति वर्ष और प्रति पौधा देना चाहिए। तो ये तो था इसका फर्टिलाइज़र रिक्वायरमेंट। अब हम आगे बढ़ते हैं। आठ से दस वर्ष के एक पौधे से पचास से सौ किलोग्राम तक फल मिल जाते हैं। कितने? पचास से सौ किलोग्राम तक। एक हेक्टेयर से एक सौ पचास से दो सौ कुंटल तक फल मिल जाते हैं एक हेक्टेयर क्षेत्रफल से। जो आड़ू के प्रमुख कीट हैं वो देख लेते हैं कौन कौन से हैं। तो एक तो हो गया जड़ काटने वाला रूट बोरर और तने में छेद करने वाला स्टेम बोरर, तो ये इसके प्रमुख कीट थे। और इसका जो प्रमुख रोग है वो पत्तियों का मुड़ना है, लीफ कर्ल। अब यहाँ से आड़ू की फसल समाप्त हो जाती है। अब हम पढ़ेंगे general horticulture के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो देखते हैं कौन कौन से हैं general horticulture में। अब यहाँ पर फ्रूट टाइप दिए गए और उनके एग्जाम्पल दिए गए, तो जो देखते हैं कौन कौन से हैं। तो साइजोकार्प जो है, साइजोकार्प जो फ्रूट टाइप है वो कौन, उसका एग्जाम्पल है कैरेट, साइजोकार्प। नट में कौन कौन से आते हैं? लीची और कैस्यू। कैस्यू जानते होंगे, काजू को बोलते हैं कैस्यू। अगला है कैप्सूल, तो कैप्सूल के एग्जाम्पल हैं ओकरा और आंवला। ओकरा भिंडी होती है, आंवला जानते ही हैं। नेक्स्ट है पेपो। तो पेपो असल में तो पेपो टाइप के हैं वो जितने भी कुकरबिट्स हैं नॉर्मली वो पेपो के अंडर आते हैं, लेकिन सभी नहीं, नॉर्मली जो है। तो वाटरमेलन किस में आएगा? पेपो में। फिर है ड्रूप टाइप के फ्रूट, तो ड्रूप में जामुन हो गया, कोकोनट्स हो गया और कॉफ़ी हो गई। बनाना जो है किस टाइप का है? वो बेरी टाइप का फ्रूट है।
टमाटर भी बेरी होता है, आलू भी बेरी होता है। डेट पाम दिया गया, तो हम असल में फलों की बात करेंगे यहाँ पर। तो जो डेट पाम है वो भी बेरी है। सोरोसिस, पाइनएप्पल और एडिबल पार्ट ऑफ कोकोनट, जो कोकोनट का खाने के भाग होता है वो कौन है? इंडोस्पर्म। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंडोस्पर्म। और अगला प्रश्न है एडिबल पार्ट ऑफ पाइनएप्पल, तो पाइनएप्पल में क्या खाते हैं? ब्रैक्ट्स खाते हैं उसके, ब्रैक्ट्स। तो जिन स्टूडेंट्स ने हमारे प्रैक्टिस सेट नहीं देखे हैं वो जाके देख लें, और जो नए स्टूडेंट्स चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद। मिलेंगे नए वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।